हएसcialaam uwagę दोस्तों आपका बेहत istagbal है हमारे YouTube चैनल में आज मैं आपको बताने जा रही हूं मोहबत का जलाने वाला अमल निए अगर आप किसी से बेइंतहा मोहबत करते हैं और आप चाहते हैं कि वो भी आपसे बेarat मोहबत करने लग जाए तो आपको यह अमल करना होगा, इस अमल को हम जलाने वाला अमल इसलिए कहते हैं, क्योंकि इसमें आपको एक फोटो चाही होता है, और एक कागस चाही होता है, तो इसको कैसे करना है, यह जानने के लिए मेरे इस वीडियो को ध्याद से देखिएगा, मौलाना जी के बहुत सारे लोगों ने जो महबत है, वो कुछ ही घंटों के अंदर-अंदर उनकी जिंदगी में वापस आगे, तो अगर आप भी चाहते हैं, अपनी महबत को हासिल करना, चाहते हैं कि आपकी महबत आप से बे इंतहा महबत करने लग जाए, तो आप इस वजीफे को कर सकते हैं, इसमें आपको क्य क्या करना होगा, सबसे पहले आपको उनका फोटो लेना होगा, जो की कागस पर आप प्रिंट आउट वाला जो फोटो होता है, वो निकल वालीजे, और उसके बाद आपको एक साधा कागस चाहिए होगा, प्लेन पेपर जिसे हम होते हैं, उस पर किसी भी तरह की कोई लाइ लेखने के बीच में आपको एक प्लस का साइन लगाना है, यानि जमा का साइन लगा देना है, और उसके बाद उसको आपको सरकल बना देना है, यानि उसके चारो तरफ आपको एक बोल घिरा बना देना है, और उस कागस को आपको फोटो के उपर रख देना है, फोटो के उ या वाजदूत अल या आपको बोलना है और उसके बाद फोटों के उपर दम कर देना है एक बात का आपको और ध्यान रखना है कि यह वजीफा आपको हफते के किसी भी दिन आप कर सकते हैं लेकिन रात को आपको करना है साथ बज़े से लेकर ग्यारा बज़े के बीच में इस समय अगर आप इसे करते हैं तो आपको पूरी तरह से इजाज़त मिलेगी और आपका जो वजीफा है वो काम करेगा अगर आप इसे इस समय करते हैं तो आपको हफते में किसी भी दिन आप इसे कर सकते हैं लेकिन साथ से ग्यारा के मीच में करना है आपको बोलना है या पाज दूत अल और उसके बाद कागस पर जो आपने नाम लिखा हुआ है उसके उपर भी दम करें और जो फोटो है फोटो पर भी दम करें इसके बाद आपको क्या करना है जो कागस पर नाम लिखा उसे आप फोल्ड कर लें और उसके बाद फोटो के उपर उसे रख दें अब अग्र आपको फोटो और काघस दोनों को जलाना है तो आप एक प्लेट ले ले या कोई भी बर्दन ले ले और उसके बाद उसमें रखकर इन दोनों चीज़ों को जला दे जब आप इने जलाएंगे तो जलाने के बाद इसकी राख जो आएगी राख को भी आपको फेकना नहीं इस बात का ध्यान रखें कि आपको पंखा बंद करके ये काम करना है जिसे जो राख है वो उड़े ना हावा में पूरी राख आपको इकटी कर लेनी है और उसके बाद कोबने एरिया में अपने जहां पर आप रहते हैं वहां पर बाहर जाकर देखना है जो भी उनसान जगे हो जहां पर कोई भी आता जाता ना हो और एक बात का ओर्धियान रखिएगा गंदी जगे नहीं होनी चाहिए वहां पर साफ सुथरा कोई खाली प्लॉट हो या फिर क इस पुडिया को जिसके अंदर आपने राख और मिट्टी रखी होगी इसको आपको अपने घर में किसी जगे पर छुपा कर रख देना है यकीन मानिये दोस्तों ये वजीफा अगर आपने इबार कर लिया तो आपकी महबबत आपके लिए इतना जादा तड़कने लग जा ये आप वजीफा एक बार करके देखिए आपकी जिन्देगी बिल्कुल बदल जाएगी एक बात का आपको ध्यान रखना है कि जब आप इस वजीफे को कर रहे होगे तो आपको वजू कर लेना है साफ कपड़े पहन लेने उसके बाद इसे करना है और दूसरी बात जब आ आप इसे रखेंगे अपने घर में उसके बाद फिर से आपको वजू करना है और उसके बाद अपने कपड़े चेंज कर लेने जो भी कपड़े आपने पहले पहने थे उन्हें बदल कर आपको दूसरे कपड़े पहन लेने हैं और इस वजीफे का असर तुरंत होता है तुर कि मुलाना जी से बात कर सकते हैं हमारा नंबर आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा उस नंबर पर कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में शब्बाखेर